Hello friends, welcome to the channel Solution. आज हम पढ़ने वाले हैं Partition Column Chromatography के बारे में। पिछले वीडियो में हमने adsorption chromatography कवर किया था। आज के इस वीडियो में हम उसी का दूसरा पार्ट कवर करेंगे जो कि है Partition Column Chromatography. तो आपका ये जो Partition Column Chromatography है ये पार्टीशन के प्रिंसिपल पे काम करता है। बेसिकली इसमें जो सेपरेशन का प्रोसेस होता है वो पार्टीशन कोफिशिएंट के कारण होता है। तो अगर हम इसका प्रिंसिपल देखें, separation occurs due to differences of partition coefficients, relative solubility in solid phase and mobile phase. आपका ये जो column chromatography है इसमें सबसे पहले तो दो फेज होते हैं, ठीक है, और दोनों ही फेज आपके liquid phase रहेंगे। आपका एक फेज रहता है stationary phase और दूसरा फेज होता है mobile phase. ये दोनों ही फेज इसमें लिक्विड होते हैं और लिक्विड होने के कारण जब हम इसमें अपना एनालाइट डालते हैं तो जो एनालाइट है उसकी रिलेटिव सॉल्युबिलिटी के अकॉर्डिंग वहाँ पर सेपरेशन होता है। देखिए पार्टीशन कोफिशिएंट यहाँ पर क्या होता है, मान लीजिए हमने यहाँ पर दो फेजेस लिए हैं, ठीक है, दोनों फेज हमारा लिक्विड है। मान लीजिए एक हमारा stationary phase है ये वाला और एक साइड हमारा है mobile phase. तो दो फेजेस हैं हमारे यहाँ पर। अब हम मान लीजिए एनालाइट डाल रहे हैं, एनालाइट हमने यहाँ पर डाला। अब इस एनालाइट का सॉल्युबिलिटी फेज़ वन में क्या है और फेज़ टू में क्या है, कितना ये दोनों फेज़ में सॉल्युबल हो रहा है, उसी को कहा जाता है पार्टीशन कोफिशिएंट या फिर डिस्ट्रीब्यूशन कोफिशिएंट। इसका मतलब होता है कि कितना कंसंट्रेशन हमारे किसी भी सैंपल का ऑर्गेनिक फेज़ में प्रेजेंट है और एक्वस फेज़ में प्रेजेंट है, ठीक है। तो ऑर्गेनिक फेज़ और एक्वस फेज़ में ड्रग का जो कंसंट्रेशन होता है, जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है, उसे कहते हैं हम पार्टीशन कोफिशिएंट। तो यहाँ पर ये आपका पार्टीशन कोफिशिएंट होता है और इसी के बेस पे यहाँ पर आपका सेपरेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली पार्टीशन कोफिशिएंट इन्वॉल्व होता है। अगर हम कोई भी एनालाइट ले रहे हैं, ठीक है, तो वो क्या करेगा, अपने नेचर के अकॉर्डिंग वो या तो stationary phase में सॉल्यूबल होगा या फिर mobile phase में सॉल्यूबल होगा, ठीक है। मान लीजिए कि अगर वो mobile phase में सॉल्यूबल होता है तो वो mobile phase के साथ जल्दी से कॉलम से बाहर निकल जाएगा, लेकिन अगर वो stationary phase में सॉल्यूबल होता है तो stationary phase में वो स्टिक हो जाएगा, या कहना चाहिए वहाँ पर उसकी एफिनिटी आ जाएगी एक टाइप से, ठीक है। तो वो stationary phase में रुक जाएगा और mobile phase के साथ बाहर नहीं आ पाएगा। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो भी ड्रग है या जो भी हमारा एनालाइट है वो अपने पार्टीशन कोफिशिएंट के अकॉर्डिंग यहाँ पर सेपरेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका बेसिकली ये पार्टीशन कोफिशिएंट का जो फेनोमेनन है वो यहाँ पर इन्वॉल्व होता है। नेक्स्ट है इसमें also known as liquid liquid chromatography. इसे हम liquid liquid chromatography भी बोलते हैं क्योंकि इसमें हमारा जो stationary phase है और जो mobile phase है दोनों ही यहाँ पर liquid phase के होते हैं, ठीक है। तो इसे हम liquid liquid chromatography भी बोलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है इसका, both solid and mobile phase are immiscible liquids. तो वही इसमें दिया हुआ है, आपका जो सॉलिड फेस है और जो mobile phase है दोनों ही यहाँ पर लिक्विड होता है और ये दोनों लिक्विड immiscible होते हैं।
immiscible liquid उन्हें कहा जाता है जो कि आपस में मिक्स नहीं होते हैं, ठीक है, तो उसे आप immiscible लिक्विड्स कह सकते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, दो immiscible लिक्विड्स होते हैं, ठीक है, और जो दोनों immiscible लिक्विड्स हैं उनके बीच में हमारा जो एनालाइट है वो पार्टीशन कोफिशिएंट के अकॉर्डिंग वहाँ पर सेपरेट होता है। मान लीजिए कि आपका जो सैंपल है या जो एनालाइट है वो हाइड्रोफिलिक नेचर का है, ठीक है, तो हाइड्रोफिलिक नेचर का रहेगा तो वो आपका Stationary Phase में सॉल्यूबल होगा, और मान लीजिए अगर वो हाइड्रोफोबिक नेचर का होगा तो वो आपका Mobile Phase में सॉल्यूबल होगा, ठीक है। तो अपने नेचर के अकॉर्डिंग वो वहाँ पर सॉल्यूबल होता है और उस हिसाब से वो आपके कॉलम से बाहर आता है। यहाँ पर ध्यान रखेंगे, आपका सैंपल Mobile Phase में सॉल्यूबल होगा वही आपका कॉलम से पहले बाहर आएगा, ठीक है, और जो सॉल्यूबल नहीं होगा Mobile Phase में वो आपका बाद में बाहर आएगा। तो ये यहाँ पर बेसिक प्रिंसिपल होता है Partition Column Chromatography का। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें मेथडोलॉजी, ठीक है। अब मेथडोलॉजी में हम लोग समझेंगे कि कैसे हम Stationary Phase को लिक्विड लेते हैं, हम कैसे Mobile Phase यहाँ पर लेते हैं और क्या यहाँ पर बेसिक मैकेनिज्म होता है। तो देखिए मेथडोलॉजी में सबसे पहला आता है Stationary Phase. हमने इसके पहले के वीडियो में Stationary Phase पढ़ा था, तो वहाँ पर हमने सॉलिड Stationary Phase के बारे में पढ़ा था, ठीक है। यहाँ पर आपका जो Stationary Phase है वो लिक्विड होता है, लेकिन वो सॉलिड के सपोर्ट में होता है। कैसे? Stationary phase is liquid which is held in place by coating on solid support, ठीक है। वहाँ पर हमने एग्जाम्पल देखा था, मान लीजिए सिलिका जेल का, ठीक है। सिलिका जेल आपका एक सॉलिड मटेरियल है। हम क्या करते हैं, किसी भी सॉलिड मटेरियल में लिक्विड की कोटिंग कर देते हैं। जैसे आपका सिलिका जेल है, उसमें हम जब वाटर की कोटिंग कर देंगे या फिर किसी बफर सॉल्यूशन की कोटिंग कर देंगे, मेनली वाटर की कोटिंग मान लीजिए हमने किया, ठीक है, तो आपका क्या होगा, यहाँ पर जो इंटरनल सरफेस है यह आपका सॉलिड सपोर्ट कहलाएगा, जिसमें हमने क्या लिया, सिलिका जेल लिया, और हम उसके ऊपर क्या करते हैं, लिक्विड की कोटिंग करते हैं। लिक्विड में मान लीजिए एग्जाम्पल हम वाटर ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सॉलिड सपोर्ट के ऊपर लिक्विड की कोटिंग करेंगे, और ये जो लिक्विड की कोटिंग है वही यहाँ पर एज ए Stationary Phase काम करती है। अब देखिए लिक्विड की कोटिंग है इसलिए हम कह सकते हैं कि हमारा जो Stationary Phase है वो क्या है, लिक्विड। तो ये आपका एक फेज बन गया। यहाँ पर हमने क्या पढ़ा था, दो immiscible लिक्विड यहाँ पर होते हैं। तो पहला immiscible लिक्विड हमारा क्या हो गया यहाँ पर, मान लीजिए वाटर की कोटिंग है तो वाटर हो गया, तो ये आपका एक Stationary Phase हो गया। दूसरा फेज इसमें क्या होता है, Mobile Phase होता है, ठीक है। तो Mobile Phase यहाँ पर क्या होता है, liquid in nature. Mobile phase भी आपका यहाँ पर लिक्विड नेचर का होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें तो मान लीजिए हमने सिलिका जेल लिया है as a solid support, support के लिए हमने सिलिका जेल लिया, उसमें हमने कोटिंग की वाटर की, तो वो Stationary Phase हो गया, लिक्विड Stationary Phase हो गया। और इसमें हम Mobile Phase ले सकते हैं क्लोरोफॉर्म C H C L three, ठीक है। वाटर और क्लोरोफॉर्म immiscible लिक्विड्स होते हैं, ठीक है। तो हम अपने Mobile Phase का सिलेक्शन stationary phase के अकॉर्डिंग करते हैं। अगर हमने वाटर लिया है तो हम क्लोरोफॉर्म ले सकते हैं या फिर बेंजीन ले सकते हैं, ब्यूटेनॉल ले सकते हैं, प्रोपेनॉल ले सकते हैं। इस तरह के सॉल्वेंट्स को हम ले सकते हैं ताकि यहाँ पर दो immiscible liquid प्रेजेंट हो। तो पहला एग्जाम्पल मैंने दिया, मान लीजिए अगर हम सिलिका जेल का सपोर्ट लेते हैं तो उसमें हम वाटर को as a liquid stationary phase coat कर सकते हैं और Mobile Phase इसमें हम ले सकते हैं क्लोरोफॉर्म। दूसरा है इसमें सेल्यूलोज। सेल्यूलोज में भी हम H2O को ले सकते हैं एज ए stationary phase और इसमें हम Mobile Phase ले सकते हैं बेंजीन का। मान लीजिए हम इसकी जगह ले सकते हैं किसलगर। किसलगर भी आपका एक सॉलिड सपोर्ट के जैसे काम करेगा। इसमें भी हम लिक्विड की कोटिंग कर सकते हैं, वाटर की कोटिंग कर सकते हैं और Mobile Phase हम इसमें ले सकते हैं ब्यूटेनॉल का। दोनों ही immiscible लिक्विड्स होते हैं। सॉलिड सपोर्ट में हम एक लिक्विड की कोटिंग कर देते हैं और वही एज ए stationary phase यहाँ पर काम करता है। तो यहाँ पर आपकी ये दोनों चीज़ें होती है। अब अगर हम आगे देखें तो यहाँ पर मैंने दिया है एक डायग्राम। इस डायग्राम में हम समझ सकते हैं कि यहाँ पर बेसिक मैकेनिज्म क्या होता है। ये आपका एक कॉलम है, इसका जो बेसिक प्रिंसिपल है वो एड्जॉर्प्शन के जैसे ही है, बस हम यहाँ पर stationary phase में लिक्विड ले रहे हैं, ठीक है। तो देखिए आप अगर इसको ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आपका जो रेड वाला है बीच का वो आपका सॉलिड सपोर्ट है और जो ब्लू कलर का उसमें कोटिंग दिख रहा है वो stationary phase है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिखा है लिक्विड कोटेड stationary phase, तो आपका ये जो कोटिंग है वही यहाँ पर stationary phase है। तो आपका जो stationary phase है वो यहाँ पर इस तरीके से सेटल रहता है, ठीक है। अब हमने क्या किया, इसमें ऊपर से सैंपल डाला। सैंपल में हमारा मिक्सचर रहेगा कोई भी, मान लीजिए हमने यहाँ पर ग्रीन और रेड कलर का सैंपल लिया है। हमारे सैंपल में दो कलर मिक्स हैं, ग्रीन और रेड, ठीक है। जब हम इसे इसमें डालेंगे तो जो आपका ग्रीन कलर है वो समझ लीजिए हाइड्रोफोबिक इन नेचर है और जो आपका रेड कलर है वो समझ लीजिए हाइड्रोफिलिक इन नेचर है। जैसे मैं यहाँ लिख देती हूँ ताकि समझ में आ जाए। आपका यहाँ रेड वाला है हाइड्रोफिलिक और ग्रीन वाला है मान लीजिए हाइड्रोफोबिक। अब देखिए यहाँ पर क्या होगा, ठीक है। जो आपका हाइड्रोफिलिक वाला कंपाउंड है वो इस वाटर की कोटिंग में डिसॉल्व हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वाटर क्योंकि ये वाटर लविंग कंपाउंड है तो ये जो वाटर की कोटिंग हमने की है उसमें ये डिसॉल्व हो जाएगा और यहाँ पर रह जाएगा। लेकिन आपका जो हाइड्रोफोबिक वाला है वो आपका किसमें डिसॉल्व होगा, Mobile Phase में डिसॉल्व होगा। और Mobile Phase जैसे ही हम इसमें ऊपर से ऐड करेंगे, ठीक है, तो आपका जो हाइड्रोफोबिक वाला ग्रीन कलर है वो Mobile Phase के साथ बाहर आ जाएगा और आपका जो रेड वाला है वो यहाँ पर रह जाएगा आपके वाटर की कोटिंग में। तो यहाँ पर आपका क्या होता है, जो भी कंपाउंड आपके Mobile Phase में सॉल्युबल होता है वो Mobile Phase के साथ बाहर आ जाता है और इस तरीके से आपका जो मिक्सचर ऑफ कंपोनेंट है वो सेपरेट होते हैं, ठीक है। जैसे अब ये दूसरे डायग्राम को अगर आप देखेंगे, ये मैंने समझाने के लिए बताया था कि कोटिंग कैसे होती है। एक्चुअली में आपका जो कॉलम है वो इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। हमने यहाँ पर क्या किया है, अपने सैंपल को डाला है, ये जो दोनों कलर है समझ लीजिए आपके मिक्सचर ऑफ सैंपल है। ऊपर में हमने लिया है Mobile Phase. Mobile Phase डालते ही क्या होगा, Mobile phase के प्रेशर के कारण आपका ये जो भी कंपोनेंट है वो नीचे की तरफ ट्रेवल करेगा। अब जो कंपोनेंट Mobile Phase में यहाँ पर सॉल्यूबल होगा वो इसके साथ यहाँ से बाहर निकल जाएगा। जैसे ग्रीन वाला आपका क्या है, हाइड्रोफोबिक है, ठीक है, तो वो आपके Mobile Phase में सॉल्यूबल हो जाएगा और यहाँ पर पहले बाहर आ जाएगा। और जो रेड वाला था वो हाइड्रोफिलिक था, तो उसका जो अट्रैक्शन है वो किसकी तरफ है, Stationary Phase की तरफ है, जहाँ पर हमने वाटर की कोटिंग की है, तो वो उससे अट्रैक्टेड है, उसमें ज़्यादा सॉल्यूबल है, तो उसको क्या है, कॉलम से बाहर आने में टाइम लगेगा। इसीलिए जो रेड वाला है वो आपका पीछे रह गया है और जो ग्रीन वाला है वो यहाँ पर आगे आ गया है। तो जिस मॉलिक्यूल का इंटरेक्शन Mobile Phase के साथ रहता है वो जल्दी बाहर आ जाता है और जिसका इंटरेक्शन Stationary Phase की तरफ ज़्यादा रहता है वो लेट में बाहर आता है, ठीक है। तो ये इसका एक बेसिक मैकेनिज्म होता है। अब इसमें दो पॉइंट मैंने लिखे हैं, molecules interact with mobile phase moves fast, molecules interact with stationary phase move slow. तो इसमें वही मतलब है, ठीक है। जिसका अट्रैक्शन Stationary Phase की तरफ ज़्यादा रहेगा वो धीरे धीरे मूव करेगा और जिसका अट्रैक्शन Mobile Phase की तरफ ज़्यादा रहेगा वो यहाँ पर जल्दी जल्दी मूवमेंट करेगा। तो इस तरीके से आपका Partition Column chromatography होता है। अब अगर हम इसका Application देखें कि ये जो पार्टीशन वाला chromatography है उसे हम कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं, तो पहला है इसमें separation of amino acids, tannins, alkaloids etcetera. इसका यूज़ किया जाता है प्लांट एक्सट्रैक्ट में, अगर हमें एल्केलॉइड को सेपरेट करना हो, टेनिन्स को सेपरेट करना हो, या फिर मान लीजिए अगर हमें किसी अमीनो एसिड को सेपरेट करना हो तो उस केस में हम इसका यूज़ कर सकते हैं। To determine water quality, water quality के डिटर्मिनेशन में इसका यूज़ किया जाता है। Identification and analysis of petroleum fractions, petroleum के जो फ्रैक्शंस होते हैं उसकी आइडेंटिफिकेशन के लिए और एनालिसिस के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। Analysis of pharmaceutical products, pharmaceutical product का अगर हमें कोई एनालिसिस करना है तब हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो Partition Column chromatography के बहुत सारे Application अलग अलग जगह पे होते हैं। अब इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज अगर हम देखें तो एडवांटेज में आपका दिया हुआ है wide choices of mobile phase. यहाँ पर भी हमारा Mobile Phase का बहुत ही बड़ा रेंज होता है, बहुत ही बहुत ज़्यादा चॉइस होता है, क्योंकि हम इसमें Mobile Phase में ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स यूज़ करते हैं, ठीक है। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स यूज़ करने के कारण हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं Mobile Phase के। ये आपका एड्सॉर्प्शन में भी आया था। नेक्स्ट है चीपर देन अदर मेथड्स, ये आपके अदर मेथड्स से चीपर होता है। अगर हम बात करें एचपीएलसी की, जैसे पार्टीशन में हमने बहुत सारे जो मेथड पढ़े थे, एचपीएलसी था, उसमें आपका जीएलसी था, तो इस तरीके के जो मेथड्स हैं उसके मुकाबले आपका ये वाला जो मेथड है वो थोड़ा चीपर होता है। Used for both organic and inorganic compounds, इस मेथड का यूज़ हम ऑर्गेनिक कंपाउंड के सेपरेशन के लिए भी कर सकते हैं और इनऑर्गेनिक कंपाउंड के सेपरेशन के लिए भी कर सकते हैं। Disadvantages अगर हम देखें, complex mixture can't be separated, अगर मिक्सचर ज़्यादा ही कॉम्प्लेक्स है तब हम उसे इससे सेपरेट नहीं कर सकते। नेक्स्ट है less accurate than HPLC, HPLC के मुकाबले इसका जो एक्यूरेसी है वो थोड़ा कम होता है। एचपीएलसी आपका सबसे ज़्यादा एक्यूरेट मेथड होता है लिक्विड chromatography में, ठीक है।
तो इसकी जो एक्यूरेसी है वो एचपीएलसी के मुकाबले कम होती है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। आई होप कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Thank you so much for watching this video.